सो गाइस 35% 95 में कन्वर्ट हो सकता है ये दो तीन महीने के अंदर, बिल्कुल कन्वर्ट हो सकता है भाई। एक साल पढ़ाते हुए नहीं हो गया, टोटल सत्रह साल हो चुके हैं पढ़ाते हुए। और गाइस पढ़ाते पढ़ाते ये बात तो पता चल गई, बहुत सारे बच्चों ने अभी तक पढ़ना भी स्टार्ट नहीं किया होगा, और जो अभी पढ़ना स्टार्ट कर देगा भाई फिक्स है, फिक्स है वो 95 के ऊपर स्कोर करेगा। बट उसमें भी दो बातें हैं, अगर आप गधे की तरह पढ़ रहे हो कि शेर की तरह पढ़ रहे हो। शेर को जो झपट्टा मिला, जो चीजें बताई उसको तुरंत झपट्टा मार के खत्म कर देता, और शेर वही गधे की तरह काम कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, वैसे कुछ नहीं मिलने वाला। इसीलिए भाई जो बातें मैं बता रहा हूं उन बातों को जरूर ध्यान से सुनो, जरूर चीजों को समझो। अगर समझ के करोगे तो जरूर अच्छा स्कोर कर लोगे, जितना आप सोच रहे हो उससे कई गुना ज्यादा अच्छा स्कोर कर लोगे। ओके, और गाइस अभी ये चीजें टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए कॉमन मैं बता रहा हूं। अगर जो बच्चे ज्यादा कमेंट करेंगे कि नहीं सर हमारे लिए भी सेपरेट बनाओ, तो उनके लिए सेपरेट भी चीजें मैं बना दूंगा। सो गाइस अब मैं बात करता हूं, सबसे पहले अगर आपका टारगेट है या 95% या अबो 90%, तो सबसे पहले आपको पैटर्न को, जो पैटर्न है, जो पेपर पैटर्न है उसको समझना पड़ेगा, सिलेबस को समझना पड़ेगा और वेटेज को समझना पड़ेगा। क्योंकि हम पढ़ रहे हैं, जो पढ़ते जा रहे पढ़ते जा रहे, पर हमें यही नहीं पता है कि एमसीक्यूज हमारे बोर्ड में आते हैं, ये आता है, ये आता है, क्योंकि सब डाइजेस्ट वाइजेस्ट में सब कुछ चीजें दी हुई है, पर हमें ये पता लगाना है कि न्यूमेरिकल सच में आता है कि कितने क्वेश्चंस के लिए आता है। कि सुनते तो हम बहुत है, बहुत सारी चीजें सुनते हैं, पर हमें पेपर का पैटर्न पता रहना चाहिए कि कैसे कैसे क्वेश्चंस हमारे उसमें आते हैं। इसके बाद सिलेबस, सिलेबस का जो वेटेज है, वेटेज पूरा पता रहना चाहिए कि पहले सब्जेक्ट का कितना है, दूसरा कितना है, तीसरा कितना है, कि अगर मैं कितना करूंगा तो मुझे इतना स्कोर मिल जाएगा, उसमें कितने कितने एमसीक्यूज आते हैं, उसमें कितने बड़े क्वेश्चंस आते हैं, ब्रीफ क्वेश्चंस कितने आते हैं, स्मॉल क्वेश्चंस कितने आते हैं, सब कुछ। और उसके लिए आपका भाई है ना, जो भी ज्यादा, जो भी क्लास ज्यादा कमेंट करेगा उसका आपको सब अपने आप बना बना बनाया मिलेगा, आपको ढूंढने की जरूरत ही नहीं। तो गाइस ये नॉलेज आपको होना चाहिए, अगर अभी तक नहीं है तो ये नॉलेज लेना स्टार्ट कर दो। इसके बाद गाइस 10th Std के बच्चे 21 ले ले, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती है, उसमें बहुत सारी चीजें आप पढ़ लोगे ना, उसके एमसीक्यूज कर लोगे, अगर उसके एमसीक्यूज कर लिया, साइंस के क्वेश्चंस कर लिए, ज्योग्राफी कर लिया, हिस्ट्री कर लिया, तो भाई कुछ और करने की जरूरत ही नहीं। तो 21। देन इसके बाद 12th स्टैंडर्ड के बच्चों की बात करूं तो उनका भी 21 होता है, नवनीत का जो 21 मिलता है, पर उससे ज्यादा अच्छा वो उत्तम, उत्तम, उत्तम अगर यूज करेंगे तो उनके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि उत्तम के क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं। इसके बाद मैं बात करूं 360 डिग्री माइंड मैपिंग, इसका मतलब क्या है गाइस, अगर कोई क्वेश्चंस आप ब्रीफ क्वेश्चंस पढ़ रहे हो, आप ब्रीफ क्वेश्चंस पढ़ रहे हो, आप इस तरह से पढ़ो कि आप रट्टा मत मारो, उसको याद करो। अगर वो क्वेश्चन किसी में भी आता है, अगर मान लो कोई आपने क्वेश्चन पढ़ा हुआ है, वो हो सकता है वही क्वेश्चन शॉर्ट नोट में भी उसी, हाँ थोड़ा लिखने का तरीका अलग होगा, पर वही क्वेश्चन शॉर्ट नोट में भी पूछा हुआ है या उसी से रिलेटेड गिव रीजंस में पूछा हुआ है। तो गाइस आप 360 माइंड मैपिंग मतलब कि आपने पढ़ा था, आपने पढ़ा था ब्रीफ में, पर आप किसी में भी लिख सकते हो, क्योंकि गाइस यहां मैंने एक चीज दिया हुआ है मार्किंग स्कीम, आपको पता ये रहना चाहिए 2 मार्क्स के लिए 4 पॉइंट लिखोगे, मैं तो 4 से उसी क्वेश्चन को उसी आंसर को मॉडिफाई करके 5 कर देता था। 4 के लिए 5 फिक्स है, 3 के लिए 6 पॉइंट, बहुत ज्यादा है। इसके बाद अगर फोर मार्क्स के लिए आता है तो eight compulsory eight eight point आपको लिखना है, एक उसी में से मॉडिफाई करके नाइन लिख लो। इसी तरह गाइस मैं आपको क्या बोल रहा हूं कि अगर आपको ब्रीफ क्वेश्चंस याद नहीं हो रहे तो टू के कम से कम चार चार पॉइंट याद कर लो, उसके नोट्स अपने जो हिंट पॉइंट है वो याद कर लो। इवन हम ब्रीफ को याद कैसे करते हैं, याद करने का ट्रिक क्या है वो भी बनाएंगे, वो भी बनाएंगे अगर आप बोलोगे तो। तो गाइस उसमें जो मेन मेन पॉइंट है उस मेन मेन पॉइंट को याद कर लो, मेन मेन पॉइंट से आप स्टेटमेंट बना दो। ऐसी दो मार्क्स के लिए चार, चार के लिए आठ, तीन के लिए छह, ऐसे आपको कंप्लीट याद नहीं हो रहा तो ये तरीका आजमाओ, पूरे मार्क्स मिलेंगे भाई, मार्क्स कहीं कट नहीं होने वाले, पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो गाइस इसीलिए मैंने बोला कि थ्री जो थ्री सिक्सटी डिग्री माइंड मैपिंग उसका यूज अगर मार्किंग स्कीम आपको पता है और आपको ये पता है कि आपके सिलेबस के अंदर जो आपका पेपर पैटर्न है, पेपर पैटर्न के अंदर टू मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, तो आप बहुत बड़ा क्वेश्चन मत पढ़ने चले जाओ। आपको पता है कि सर ने बोला फोर मार्क्स के लिए एट पॉइंट कंपलसरी, तो एट पॉइंट ही याद करो ना, और एट पॉइंट भी सेम टू सेम याद करने की जरूरत नहीं। आप क्या करो, हर पॉइंट के अंदर जो मेन पॉइंट है उसको याद करो, उससे स्टेटमेंट खुद से बनाना सीखो, देखो पूरे मार्क्स मिलेंगे फिर से। इसके बाद guys writing style, writing skill आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। और ये अच्छा कैसे होगा, अगर आप चेक करो giri tutorials में बहुत सारे वीडियोस हमने बनाए हैं। आप स्कूल में जिस तरह से लिखते थे चलो उसमें मार्क्स मिल जाता है, बोर्ड में कोई आपको पहचानता नहीं, कोई टीचर आपको जानती नहीं है, या आपको ज्यादा मार्क्स दे देने पे टीचर को ज्यादा कुछ मिलने वाला नहीं है, या तो उनको प्रिंसिपल बुला के बहुत ज्यादा शाबाशी नहीं देने वाला, वाह आपकी क्लास में इतने सारे टॉपर है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। तो भाई जैसा जो दिखता है वो बिकता है, इसे लिखना बहुत अच्छी तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से लिखना है, पूरा प्रॉपर स्टाइल में। अगर आप बोलोगे तो उससे रिलेटेड हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया पर हम फिर से बना देंगे, इसलिए आपका राइटिंग स्किल बहुत अच्छा होना चाहिए। इसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर जो बच्चे अगर इनमें से आपके किसी भाई बहन अगर पिछले साल टेंथ और ट्वेल्थ में होंगे उनको हमारे बारे में तो बहुत अच्छी तरीके से पता होगा, बट गाइस टेंथ एंड ट्वेल्थ जिन बच्चों का ज्यादा हमें प्यार दिख, दिखेगा उन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट हो जाएगी। क्या बोलते हो Omkar sir?
Yes sir.
Even trick किस तरह से याद करते, किस तरह से बीस पंद्रह मिनट में पूरे के पूरे क्वेश्चंस विद विद क्वेश्चन, पूरे क्वेश्चंस, पूरे क्वेश्चंस, पूरा चैप्टर कैसे खत्म करते हैं, वो पूरी चीजें हम लाने वाले हैं। बट गाइस कमेंट में जिनकी हमें दिखेगा कि हाँ इनको बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि वही बच्चे कमेंट करेंगे जिनको जरूरत है। तो गाइस ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ना ये सभी का पप्पा है, ये सभी का पप्पा है, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल गया ना तो ये सभी चीजें अपने आप हो जाएगी, और बाकी तो ये मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। अगर गाइस इस तरह से आप करते गए ना तो फिक्स बोल रहा हूं कि 95% आपको कोई रोक नहीं सकता, कोई रोक टोक नहीं सकता, किसी में इतना दम नहीं कि 95% आने से। 90 तो फिक्स है भाई, आराम से। देखो मैं बहुत सारे वेटेज बताने वाला, स्कीम बताने वाला, पर दिमाग से अगर आप खेलोगे ना तो बहुत अच्छा। जो बस रट रहा रट रहा पढ़ रहा है, बहुत पहले से पढ़ रहा है, बस रट ही जा रहा है, पर उसको कुछ अता पता कुछ नहीं, पेपर लिखते कैसे, पेपर पैटर्न क्या है, कुछ नहीं, तो कुछ नहीं कर पाएगा भाई। सो, अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब, अपना सपोर्ट एंड प्यार बनाए रखना। Thank you so much guys and जय हिंद दोस्तों।